हेलो नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम बात करेंगे ड्यूरिंग प्रेगनेंसी में आप कौन सी मेडिसिन दे सकते हैं। अगर किसी फीमेल्स को प्रेगनेंसी हुई है तो उसमें कौन सी आप कॉमन सी बीमारी उन्हीं के बारे में बात करेंगे जो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी में प्रेगनेंसी के दौरान यूज़ की जाने वाली सेफ़ मेडिसिन है, उनके बारे में हम आज बात करेंगे। तो मेडिसिन बताने से पहले हम एक डिस्क्लेमर देना चाहते हैं आपको। अगर कोई प्रेग्नेंट महिला है तो उसको मेडिसिन आप स्वयं ना दें। मेडिसिन देने से पहले आप अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से संपर्क करें, उसके बाद ही उस मेडिसिन का यूज़ करें। स्वयं से ही मेडिसिन का यूज़ ना करें। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं और बात करते हैं हम कॉमन कोल्ड एंड फ्लू की। अगर किसी प्रेग्नेंट वोमेन को कॉमन कोल्ड एंड फ्लू हो जाता है तो उसमें हम क्या देंगे? तो पहली हमारी दोस्तों मेडिसिन है डाइफेनहाइड्रामाइन मेडिसिन है, इसे एंटी हिस्टामाइन कैटेगरी से बिलोंग करती है। तो एलर्जी कंडीशन यानी कॉमन कोल्ड एंड फ्लू हुआ है तो उसमें आप डाइफेनहाइड्रामाइन टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं। अगली हमारी टैबलेट है दोस्तों डेक्स्ट्रोमेथरफेन। डेक्स्ट्रोमेथरफेन टैबलेट ट्वेंटी एम जी की टैबलेट आती है। तो ब्रांड नाम इसका है D M R twenty, brand नाम से दोस्तों फेमस है। तो कॉमन कोल्ड एंड फ्लू हुआ है तो उस कंडीशन में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। और और हमारा तीसरा है दोस्तों Vicks. Common cold and flu की जैसी कंडीशन लगती है तो उसमें आप विक्स का यूज़ कर सकते हैं। इससे गले में खरखराहट है, खांसी हुई है, तो जुकाम हुआ है, तो उस कंडीशन में विक्स का यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। आगे हम बात करते हैं, अगली कंडीशन हमारी है pain and fever. Pain and fever में कौन सी मेडिसिन हम यूज़ कर सकते हैं? तो हमारी पहली मेडिसिन है paracetamol टैबलेट, जिसे कॉलपॉल 500 नाम से जा, जाना जाता है। तो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी के दौरान दोस्तों अगर पेन या फीवर होता है तो सबसे बेस्ट टैबलेट यही मानी जाती है paracetamol टैबलेट 500 सौ एम जी, जो कालपाल ब्राउन नाम से फेमस है। और दूसरी हमारी टैबलेट है एसिटामिनोफेन। एसिटामिनोफेन दोस्तों टैबलेट है, ये भी दोस्तों ड्यूरिंग के समय, प्रेगनेंसी के समय ये भी दोस्तों टैबलेट दी जा सकती है। ये दोस्तों पेन या दर्द को कम करता है और बुखार को भी ये दोस्तों रिड्यूस करता है, तो बुखार को भी कम करेगा आपके। तो ये दोस्तों टैबलेट हैं। तो और एक टैबलेट आती है दोस्तों आइबुजेसिक, उस टैबलेट का यूज़ ना करें दोस्तों। उस टैबलेट का यूज़ करने से ये होता है कि प्रेगनेंसी अगर आप फर्स्ट ट्राइमेस्टर चल रहा है तो उसमें मिसकरेज होने के चांसेस हो जाते हैं, तो उस टैबलेट का यूज़ आप ना करें। आगे हम बात करते हैं पेप्टिक अल्सर हुए हैं तो उसमें हम दोस्तों कौन सी टैबलेट, कौन सी कैप्सूल का यूज़ कर सकते हैं। तो हमारा पेंटाप्राजोल है जो डोम पेरिडोन कैप्सूल दोस्तों है और अब डी नाम से फेमस है। इस कैप्सूल का आप यूज़ कर सकते हैं पेप्टिक अल्सर में जो ड्यूरिंग प्रेगनेंसी में होता है। अगला हमारा है ओमिप्राजोल। ओमिप्राजोल दोस्तों इसका भी यूज़ कर सकते हैं। ओमिजोल, ओमिप्राजोल डोमपरिडोन कैप्सूल ये भी दोस्तों उसी नाम से फेमस है। आगे हम बात करते हैं रेनिटिडिन। रेनिटिडिन का यूज़ भी कर सकते हैं पेप्टिक अल्सर के दौरान, क्योंकि दोस्तों रेनिटिडिन भी एक अच्छी मेडिसिन है पेप्टिक अल्सर को सही करने के लिए। आगे हम बात करते हैं, अगर दोस्तों प्रेगनेंसी के दौरान कोई एलर्जिक कंडीशन लग रही है आपको तो उसमें कौन सी मेडिसिन अगर आप एडवाइस करेंगे, तो उसमें दोस्तों सिट्रिजिन, दोस्तों पहले हमारी टैबलेट है सिट्रिजिन। सिट्रिजिन टैबलेट का यूज़ करेंगे एलर्जिक कंडीशन में, यानी कि दोस्तों कुछ एलर्जिक कंडीशन लगने लगती है तो उसमें सिट्रिजिन टैबलेट का यूज़ करेंगे। आगे हमारे दोस्तों है फिनरामाइन, जो दोस्तों एविल ब्रांड नाम से फेमस है, तो फिनरामाइन भी दोस्तों एलर्जी कंडीशन में यूज़ की जाने वाली मेडिसिन है। प्रोमेथाजीन, प्रोमेथाजीन दो दोस्तों भी इस टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं एलर्जिक कंडीशन में, प्रोमेथाजीन होगी। आगे हम बात करते हैं कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज का कोई अगर पेशेंट है उसमें कौन सी आप मेडिसिन देंगे, तो पहली हमारी मेडिसिन है दोस्तों इसमें लैक्टुलोज। लैक्टुलोज को लैक्टुलोज सोल्यूशन होता है, उसको कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज के पेशेंट अगर है कोई ड्यूरिंग प्रेगनेंसी में तो उसको आप लैक्टुलोज भी दोस्तों एडवाइस कर सकते हैं। डोकूसेट ये दोस्तों ये भी दोस्तों स्टूल सॉफ्टनर है। दोस्तों अगर स्टूल में कोई समस्या है पास करने में तो अभी तो इस दोस्तों इसका यूज़ कर सकते हैं। आगल अगला हमारा दोस्तों मिथाइल सेलुलोज फाइबर, ये भी दोस्तों कॉन्स्टिपेशन के पेशेंट को बहुत ही फ़ायदेमंद होता है दवा। तो मिथाइल सेलुलोज फाइबर ये भी दोस्तों कॉन्स्टिपेशन के पेशेंट में बहुत ही अच्छा असर करता है। आगे हम बात करते हैं इसके एंटीबायोटिक मेडिसिन के बारे में, जो दोस्तों एंटीबायोटिक सेफ मेडिसिन एंटीबायोटिक है। ड्यूरिंग ड्यूरिंग प्रेगनेंसी के दौरान दोस्तों जो सेफ एंटीबायोटिक है दी जाती हैं, तो उसमें हमारी पहली मेडिसिन है सिफिक्जिम। सिफिक्जिम टैबलेट टैक्सिम ओ यानी टैक्सिम ओ ब्रांड नाम से दोस्तों फेमस है। ये ड्यूरिंग प्रेगनेंसी में बहुत सेफ मानी जाती है टैबलेट। आगे हम बात करते हैं एमॉक्सिसिलिन टैबलेट। तो एमॉक्सिसिलिन टैबलेट जो हमारी है ढाई सौ एम जी की आती है, तो वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है तो एंटीबायोटिक टैबलेट का आप यूज़ कर सकते हैं। अगली हमारी है पेनिसिलिन हो गई और एरिथ्रोमाइसिन टैबलेट दोस्तों है, ये भी दोस्तों आप एंटीबायोटिक के तौर पे दे सकते हैं। आगे हम बात करते हैं नोजिया एंड वॉमिटिंग के बारे में। अगर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी के समय में दोस्तों और नोजिया एंड वॉमिटिंग की समस्या बहुत ही ज़्यादा होती है तो इसमें कौन सी आप टैबलेट दे सकते हैं तो उसके बारे में हम बात करेंगे। तो पहली हमारी है डाइफेनहाइड्रामाइन। डाइफेनहाइड्रामाइन दोस्तों एंटी हिस्टामिन कैटेगरी से बिलोंग करती है, तो इसे भी दोस्तों आप यूज़ कर सकते हैं। और मिटोक्लोप्रामाइड दोस्तों ये है, इसका भी दोस्तों आप यूज़ कर सकते हैं ड्यूरिंग, इसका इंजेक्शन भी आता है। मिटोक्लोप्रामाइड टैबलेट दस एम जी की टैबलेट है दोस्तों, इसका भी यूज़ नोजिया एंड वोमिटिंग में किया जा सकता है।
आगे हम बात करते हैं, अगली हमारी टैबलेट है जो स्टेमटल एमडी के नाम से दोस्तों फेमस है। तो ये दोस्तों टैबलेट हैं जो नोजन वोमिटिंग में देने के लिए आपको सेफ मेडिसिन है, तो आप इन टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं। आगे हम बात करेंगे high blood pressure. अगर किसी का प्रेगनेंसी के समय में दोस्तों किसी का ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है तो उसमें कौन सी मेडिसिन देंगे? निफिडिपिन दोस्तों एक टैबलेट आती है बीस एम जी की, तो इसका यूज़ कर सकते हैं high blood pressure को कंट्रोल करने के लिए दोस्तों निफिडिपिन टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं। अगली हमारी टैबलेट है एटिनॉल टैबलेट। इस टैबलेट का दोस्तों भी high blood pressure को कंट्रोल करने के लिए दोस्तों किया जा सकता है। तो इन टैबलेट का यूज़ अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट की सलाह से ही यूज़ करें तो दोस्तों तभी दोस्तों सही रहेगा आपको। और अपने आप दोस्तों इन टैबलेट का यूज़ ना करें। आगे हम बात करते हैं लूज़ मोशन। लूज़ मोशन दोस्तों इसमें हम यूज़ कर सकते हैं लोफ्रामाइड टैबलेट का यूज़ कर सकते हैं, जो कैप्सूल आता है तो लोफ्रामाइड कैप्सूल का यूज़ कर सकते हैं। और लूज़ मोशन में क्या होता है, डिहाइड्रेशन बहुत ज़्यादा हो जाता है तो उसमें ओ आर एस का भी यूज़ किया जा सकता है। और अगला हमारा है इलेक्ट्रॉल। इलेक्ट्रॉल दोस्तों है तो डिहाइड्रेशन में दोस्तों ये बहुत ही डिहाइड्रेशन होता है, उसको कवर करने के लिए इलेक्ट्रॉल भी दिया जा सकता है। तो ये बहुत अच्छी दोस्तों मेडिसिन है प्रेगनेंसी के समय देने के लिए। आगे हम बात करते हैं इंजेक्टेबल इंजेक्शन। तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने के कारण दोस्तों कभी-कभी दोस्तों कुछ प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। सिप्टॉक्सिम दोस्तों एक इंजेक्शन है, सिप्टॉक्सिम दोस्तों ये दो इंजेक्शन है, और टैक्सिम भी, सिप्टॉक्सिम इंजेक्शन टैक्सिम भी दोस्तों एक फेमस ब्रांड नेम है। आप इस टैक्सिम को भी यूज़ कर सकते हैं एंटीबायोटिक के तौर पे। अगली हमारी दोस्तों अगर किसी पेशेंट को हार्ट बर्न हो रहा है तो हार्ट बर्न जैसी इसी समस्या दोस्तों होती रहती हैं, तो इसमें दोस्तों कौन सी टैबलेट का यूज़ करेंगे, कैल्शियम कार्बोनेट का यूज़ कर सकते हैं। और दूसरी हमारी टैबलेट है रेनिटिडिन। रेनिटिडिन दोस्तों भी हार्ट बर्न की जैसी समस्या को कम करता है। एंटासिड सॉल्यूशन आता है दोस्तों, उसका भी यूज़ किया जाता है हार्ट बर्न में। और कैल्शियम कार्बोनेट और मैग्नीशियम कार्बोनेट की टैबलेट आती है दोस्तों, उसका भी यूज़ किया जाता है हार्ट बर्न में दोस्तों। तो ये दोस्तों हार्ट बर्न की कुछ मेडिसिन मेडिसिन है, तो इनका यूज़ कर सकते हैं हार्ट बर्न के समय पे। आगे हम बात करते हैं हेडेक, यानी कुछ सिर में दर्द हो रहा है उस समय पे आप कौन सी मेडिसिन देंगे, तो उस समय आपको मेडिसिन देना एस्टामिनोफेन टैबलेट का यूज़ करना है। इससे क्या होता है, सर में जो दर्द हो रहा है वो भी कम होगा और दर्द भी कम होगा और फीवर जैसी कोई लक्षण है तो वो भी इसको कवर हो जाते हैं। आगे हम बात करते हैं रेसेस, यानी कि बॉडी में कुछ रेसेस निकल आते हैं तो उसमें हम कौन सी मेडिसिन यूज़ करते हैं। तो पहली हमारी मेडिसिन डाइफेनहाइड्रामाइन क्रीम, तो डाइफेनहाइड्रामाइन क्रीम का भी यूज़ कर सकते हैं रेसेस के समय पे। और आगे हम बात करते हैं हाइड्रोकॉर्टिसोन क्रीम और ऑइंटमेंट जो आता है वो भी दोस्तों रेसेस को सही करने के लिए दिया जाता है, या फिर इन्फ्लामेशन, ईचिंग ये जैसी कुछ कंडीशन दिखती हैं तो उसमें हाइड्रोकॉर्टिसोन और क्रीम का यूज़ कर सकते हैं आप। आगे हम बात करते हैं ईस्ट इन्फेक्शन। अगर ईस्ट इन्फेक्शन हो जाता है फीमेल्स में कहीं पे और ज़्यादातर ईस्ट इन्फेक्शन हो जाता है तो उसमें आपको सेफ मेडिसिन का यूज़ करना है। तो मिकानोजोल क्रीम आती है दोस्तों, वो ईस्ट इन्फेक्शन में बहुत ही अच्छी। तो ये दोस्तों कुछ सेफ मेडिसिन है और ड्यूरिंग प्रेगनेंसी के समय पे आप यूज़ कर सकते हैं। और इन मेडिसिन का यूज़ आप अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट की सलाह से ही यूज़ कर सकते हैं और अपने आप दोस्तों इन टैबलेट का यूज़ ना करें, इससे आपको दोस्तों काफ़ी नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो दोस्तों हमारा वीडियो यहीं तक था। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। धन्यवाद दोस्तों।